है तो हम लोग परेंगे ट्रांजिस्टर होता क्या है क्या ट्रांजिस्टर का रियल मिनिंग होता है क्या मतलों होता है कि जब हम दो पी-एंजंग्शन डायोड कितना N wise जोडते हैं तो हमें इस तरह का combination मिलता है oxide P है और oxide N, फिर इधर भी oxide क्या होगया P होगया और oxide N आप दोनों को या दोनों का एक P P साथ होना चाहिए इसको पल्टी मार दोगे इसको पल्टी मार ओगे इधर बचचे का N इधर N और इधर क्या हो जाएगा P का मन हो गया कैसा रीजन ओगया इधर एंडर फी और इदर एन अब हमारे पास टीन रीजन हो गया एक पर कर बोता है एक टर्मिनल को बोता है बेस cohort बोता है कालेक्टर इंद्वी मोंते इसको उतस अरजक क्या बोलते है शारात उतसं अरजक cał functionality को बोता है संग्राहक का औरrier कूंद्व आधक wyst को ब Soul ट्रांजिस्टर क्यों बोलते हैं इसके पीछे का लाजिक क्या है कि इसका मतलब होता है ट्रांसपर आफ रेसिस्टर जैसे ही हम लोग इसको कनेक्ट करते हैं डासिस्टेंस का ट्रांसपर हो जाता है कहीं पर करेंट हो जाता है और कहीं पर करेंट क्या हो जाता है लो कहीं कंस प्रीडेवल होता है कहीं कम होता है इसका इस्तमाल एस्टमाल dwc में होता है क्या है स्विच और एक होता है एक हो सबस्टद कर लिघrying ना कि व 001 गाना जाती हो मेहां पंजबी गाना है तो एंपलिफायर के रुमें किसका इस्तमाल होता है true transistor का है रेडियो का पुराना नाम होगा करता था रेडियो transistor का जाता था साउंड निस्तर का काम भी करता है तीन Terminal वाला होता है और resistance को क्या कर देता है सिफ इसका काम सिर्फ आही नहीं है इसका बहुँ सारा काम होता है direct DC को AC में भी convert कर देता हैं डीसी को किसमें कर देता है एसी में जैसे आपके आपको एक बताया गया था डीसी से कभी-nä-क-भी experiment में बताया होगा डीसी से आम लोग कैसे में करेंट इंड्यूस करते थे अब हम आपको दिखाते हैं कि इस तरह का क्वाल होता था को और इसमें इस तरह कोक्यं होता था इसमें डीसी हम लोग बैटरी जोड़ते थे और ये तीन टांगों वाला यहां पर लगा हूं ब्लैक्ट क्लर का पूंप इस ट्रैंडिस्टर को यहां विंदिस्टर थे प्रॉपरे में करनें करने से क्या बन गया है यह DC AC बन जाता है और continuously vary करने के वज़े से बगल में रखते हुए coil में भी current induced होता है और हम लोग इसको पढ़ते हैं कौछ और यह लोग कहता है कि variable magnetic field के वज़े से बगल वाले coil में भी क्या हो जाता है इंडक्शन हो जाता है इसको हम लोग बोलते हैं mutual की self mutual अनन्य प्रेरकत तो यह हिंदी में बोलते हैं अनन्य प्रेरन इस घटना को तो यह सारा चीज काम करता है एक ऐसा काम करता है ट्रांजिस्टर का क्या काम है दो काम है कौन-कौन as amplifier as a switch transistor बनता कैसे है दो पीने जंग्शन डायोड को common करते हुए अगर हम add करते हैं तो तीन टर्मिनल वाला दो जंग्शन कितना जंग्शन होता है पर दो लोगों यहाँ पर एक पीन जंग्शन बना एंपी है यहाँ पर भी एक पीन जंग्शन बना तो दो जंग्शन वाल एक arrangement त्यार होता है उसको हम लोग क्या नाम देते हैं transistor क्योंकि यहाँ पर resistance का क्या होता है transfer होता है कि कुछ और transistor के कितना पार्ट होता है तीन कितना पार्ट होता है तीन कौन-कौन emitter, collector, base क्या-क्या emitter, collector, base फिर से बोलो कौन-कौन emitter, collector, base generally forward biased होता है और collector reverse biased और base जो होता हो common का काम करता है base किसका काम करता है, common का, मैं फिर से समझाने के कोशिस करता हूँ, transistor आपके लिए कुछ नया चीज है, transistor का मत्तब होता है transfer of resistor, transistor कहते किसको है, दो PN junction diode को जब sidewise या end-to-end जोरा जाता है, तो दो junction वाला एक arrangement तयार होता है, या दो PN junction वाला एक arrangement तयार होता है, वो तीन terminal, terminal तीन है, लेकिन junction कितना है, दो, यहाँ पर PN junction बना की नहीं, यहाँ पर भी PN junction बना की नहीं, तो दो junction और तीन terminal वाला एक जो arrangement तयार होता है, उसी arrangement को क्य कि क्या नाम देते हैं दो तरह का होता है एक होता है NPN और एक था है PNP transistor कैसे बनता है जैसे जंशन दो दाइए एक यहाँ पर क्या लिए यहां पर पीत है और यहां पर इन अब जोड़ने का तौर तरी क्या अलग हो गया यह पी है और यह क्या है इन है अब जोड़ दीजिए इस तरह से कि इन वाला कनेक्च हो जाए तो यह बोला पोश्ऱृ ओंड़ बीच में रहेगा और इधर सेयं सोतों जोड़नें डिजिए से और जा And और जब जोड़ने का आप परिके फिर अलाग हुज़ा डिफरेंट होगा हैIX तोड़ा साई यह P-N junction diode है और यह आपका N है यह आपका P है आपकी बार क्या जोड रहे है तो इस side क्या हो जाएगा N चैनि उसके बाद P ऑर फिर से वापस क्या है के दिखनेघ लिए तो इसको मों बोलते हैं इसमें घोए इसको क्या पोलेंगे इमिटर इसको यह बोलेंगे आपके कि क्या इमीनिटर को हम तो ट्रांजिस्टर कितने तरह का तीन दो कितने तरह का कौन कौन पी और ज्यादातर जो ट्रांजिस्टर यूज होता है वह है एन पी एन नाइंटी परसेंट के इसमें जो ट्रांजिस्टर यूज होता है कौन होता है एन पी एन पी एन और पी एन पी में क्या अंतर है सर होता है और इसमें जो majority charge होता है नेगेटिव रिनात्मक मुख्त इलेक्टॉन होते हैं दोनों इसमें भी जो आपका collector होता है forward based होता है पर थोरा current के direction का पड़ता है पर किसका परता है? के डारेक्ट्षन क्योंकि एक जगा एलेक्ट्रोन मूव कर रहे है और एक जगा पॉजीटिव होल्स मूव कर रहे हैं तो यह खुल तान हे लेजन हरे एक कमें खरी होगा कि एमीटर करेंट जो इमीटर के दूरा दिया जाएगा वही current base और collector में जाएगा या फिर दूसरा ऐसा होगा कि base और collector जो current ले के आएगा वो कहां जाएगा? meter में और हर हालत में junction पर यहीं होता है कि current जो provide करेगा meter वो किसके sum के बराबर होगा तो base और collector किसके sum के बराबर होगा? base and collector समझाएं नहीं? हम लोग prove दिखाएंगे भी आपको जब हम connect करेंगे तब दिखाएंगे उसको बोलते हैं biasing of transistor उसमें होता है अच्छा उस biasing दो तर तीन तरीका से काग किया जाता है एक किया जाता है common base common collector common meter क्या क्या? common base common collector तो पलो उतना नहीं अभी चुप चाप तुम लोग क्या समझो? जो what is transistor और एक कितने type का होता है? कौन-कौन? transistor में कितना part? कौन-कौन? सबसे ज़्यादा बड़ा part होता है emitter नहीं सबसे ज़्यादा डोप्ट, सबसे ज़्यादा impurity किस कौन होता है? emitter के पास और सबसे कम impurity base वाला सबसे कम doping basement और moderate doping सबसे बड़ा होता है collector उससे छोटा होता है emitter और सबसे पतला होता है base collector सबसे बड़ा क्यों होता है? तो collector की सबसे बड़ा होने का main reason है कि सभी charge को collect करता है तो थोड़ा सा region क्या होना चाहिए? बड़ा base भी देगा वहीं वो भी collect करेगा emitter भी देगा वो भी collect करेगा तो इसलिए थोड़ा सा उसका region क्या होना चाहिए? बड़ा किसका collector का और उसके बाद उससे छोटा क्या होता है? सबसे पतला सबसे पतला clear है? जलो फटाबर definition लिखो तो transistor transistor बहुत सरा होता है field effect transistor तो बहुत सरा transistor लेकिन यह आपके अभी की चीज़ नहीं है graduation फिल्ड एफेक्ट टांजिस्टर या तुम्हारा BJT bipolar junction transistor यह सारा चीज़ अभी नहीं बस अभी तुम्हें commonly जानना है उस अभी engineering का चीज़ है graduation engineering में पढ़ना है चलो बोलें लेखे तो ट्रांजिस्टर लेके डैस बिज़ लेके अगे एट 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 एन अरेजमेंट आफ अगे टू पी एंग्सण डायोड अगे अगे विज कॉम्हान with common n or p part n or p part it has two pn junction and three terminals it has two pn junction and three terminals it has two pn junction and three terminals कितना pn junction है दो यहां भी देखो यहां n p तो यहां एक pn junction हुआ और यहां पर pn दो pn junction हो गया और terminal कितना है तीन ख्लेर इतना लिखे देराट टू टाइपस आफ देराट टू टाइपस आफ ट्रांजिस्टर अ मैं फिर से बता रहा हूं अलग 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 बेसिस पर अलग अलग होता है बी जे टी एफी टी बहुत सारा ट्रांजिस्टर होता है लिखना आपके लेबल पर ऑपरेशन के बेसिस पर मेजरेटी चार्ज करियर कौन-कौन है उसके बेसिस पर कितने तरह का ट्रांजिस्टर होता है दो कौन-कौन बोलो पी एन पी और ऐसा ही लिखना पी एन पी लिखो डेफिनेशन के लिए जगा चोर देना बादमा की चाप हो हिंदी मेडियम वाले लिखो तो लिखे ट्रांजिस्टर कहीं दे ट्रांजिस्टर ही होता है ट्रांजिस्टर एक ऐसा यंत्र है जो दो पी एन जंक्शन डायोडों के जो दो पी एंजेंचन डायोडों के किनारों से मिलाने पर बनता है इसमें एन अथवा पी भाग उभेनिस्ट होता है इसमें एन अथवा पी भाग उभेनिस्ट होता है इसमें एन अथवा पी भाग उभेनिस्ट होता है पूर्ण बिराम के बाद लिखना है प्रांजिस्टर में दो पी एंजेंचन तथा तीन तर्मिनल्स होते है दो पी एंजेंचन तथा तीन तर्मिनल्स होते है प्रांजिस्टर में दो पी एंजेंचन तथा तीन तर्मिनल्स होते हैं हो गया नहीं बोला है इसके बाद आपको लिख लेना है इधर पी एंप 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 लाइन देफिनेशन छोड़ देना पी एंप के लिए वैसे लिखें तो फड़ा फट पी एंप के लिए इसके दो परकार होते हैं और एक साइड पी और एक साइड एन पी एंप चलो लिखके और तो इस साइड अगर आपको परिभासा लिखना होगा डेफिनेशन की पी एंप ट्रांजिस्टर किसको करते हैं तो इंग्लिश में बने फर्स लिखेंगे अपनी रFF ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्सर मेजरी auer कर्यर मेंके ताइप और ट्रांजिस्टर मेंORT करियर इस पोजेटिव होल्स है इस अ टाइप अफ ट्रांजिस्टर इन विच मेजरेटी चार्ज करियर इस पोजेटिव होल्स हिंदी मेडिय वाले लिखेंगे पी एन पी साइड रांजिस्टर का ऐसा प्रकार ट्रांजिस्टर का ऐसा प्रकार जिसमें मुख्य आवेश वाहत जिसमें मुख्य आवेश वाहत धनात्म कोटर हो धनात्म कोटर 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 ना लिख रहाता है मारेंगे अतना मारें हिंदी मेडिय में कोटर नहीं लिख रहा है कोटर हो उसे पी एन पी ट्रांजिस्टर कहते हैं हो गया है हिंदी मेडिय माले लिखेंगे हिंदी मेडिय माले लिखा था का चलो हो इंग्लिश मेडिय माले लिखा थो एन साइड में इस टाइप आफ ट्रांजिस्टर in which majority charge carrier is free electrons in which majority charge carrier is free electrons in which majority charge carrier is free electrons NPN के साइट लिखना है हिंदी मेडिय वाला NPN के साइट लिखेगा चान्जिस्टर का ऐसा प्रकार जिसमें मुख्य आवेश वाहग जिसमें मुख्य आवेश वाहग रिनात्मक मुख्य इलेक्ट्रॉन होता है रिनात्मक मुख्य इलेक्ट्रॉन होता है उसे MPN ट्रांजिस्टर करते हैं उसे MPN ट्रांजिस्टर करते हैं अग्या सिंबॉल देखी यह MPN है तो इस साइट पॉजेटिव ओल बीच में इलेक्ट्रॉन फिरिसाइट साइट पॉजेटिव ज्यादा कॉन है पॉजेटिव ओल्स की फ्री एलेक्ट्रॉन पॉलो इसको हम लोग नाम देता है पी एन पी ट्रांजिस्टर अब सर्किट में ऐसे थोरी बनाएंगे तो नीचे है सर्किट सिंबॉल इसमें एरो का बरी रोल है एरो का एक मिनट एक मिनट गलत हो गया पी एन पी नहें तो पी एन पी होगा तो याद रखना अंदर के तरफ होगा क्या होगा अंदर के तरफ और NPN होगा तो बाहर के तरफ क्लिए रेज ना T for penetrate और current जाएगा penetrate करते हुए अंदर तो PNP में क्या जाएगा current अंदर और NPN में current क्या हैगा बाहर अब NPN किस तरह से होगा सर तो थोड़ा सर इसको चोटा करके मैं symbol कर दे रहा हूँ और जगा हमको मिल जागा proper तो ऐसे तुम भी बना सकता हो कि NPN कैसे बनेगा कैसे इसी तरह से ध्यान से देखना इसमें जो size रखा गया है उसका ध्यान रखना कि E meter का size collector से थोड़ा सा चोटा है और सबसे कम size किसका है thickness किसका है base का किसका है यह जो E meter होगा हमारा आज इसको E से denote करेंगे अब यहाँ NPN transistor बनाएंगे one transistor NPN और यह कौन सा transistor है PNP तो NPN transistor में जो free electrons होगा majority charge carrier होगा मुख आवेश वाहक कौन होगा free electrons यहां क्या होगा N इन बोले तो negative electrons की positive holes N इसके बाद एक P और फिर से यहां पर क्या होगा N फिर से यहां पर क्या होगा N इसको हम लोग नाम क्या देते हैं एक को नाम देते हैं emitter बीच वाले को क्या बोलता है base और last वाले क्या सिम्बॉल अगर पूछा जाए कौन से सिम्बॉल सरकिट सिम्बॉल तो सेम होगा हूँ बस arrow का फर्क होगा कि किसका फर्क होगा arrow का इसमें arrow इसमें arrow बाहर होगा इसमें arrow बाहर और उसमें arrow यह हो गया emitter यह हो गया base और यह हो गया collector हिंदी मोलते हैं संग्राहक स्वरे उत्सर्जक क्या बोलते हैं उत्सर्जक इसको क्या बोलेंगे संग्राहक और इसको क्या बोलेंगे आधार और इसको हलके में मत लीजेगा मैं आपको डरा रहा हूँ दमका रहा हूँ पूछा जाता था लेकिन पूछा तो जाता था नहीं बोलना है पिछले कभी मत भूलिएगा कि इसको आपको उतना ही मन से पढ़ना है जितना मन से आप डायोड पढ़ना है इसको कभी भी उल्टा सीधा सोचके मत पढ़ो पाथक जी को कभी भूलिएगा नहीं चले लिखें कि वह गया कि उतार लो ओर हो गया क्लास अज इतना ही रहने देते हैं तैंक्स वाचिंग देखने के लिए धन्यवाद कि उतार है आप देखने की यह जी है लो वह घएच्टनों छॉजआ नहीं है